हेलो एवरीवन, मैं खेमेंद्र शर्मा नए वीडियो लेक्चर के माध्यम से उपस्थित हूँ। Paper code 202, school organisation and management. Students, आज का जो टॉपिक है NUEPA, national university of educational planning and administration, राष्ट्रीय शैक्षिक नियोजन एवं प्रशासन विश्वविद्यालय। अभी जो हमने पीछे पिछली वीडियो के माध्यम से मैंने अध्ययन किया था, आपको बहुत कुछ बताया था उसके माध्यम से केंद्रीय स्तर पर जो शैक्षणिक शैक्षिक संरचना के बारे में हमने अध्ययन किया था, तो उसी से संबंधित संस्था है, बॉडी है, अपेक्स बॉडी केंद्रीय स्तर पर। छात्र बात करते हैं इसके बारे में सर्वप्रथम कि इसकी स्थापना कब हुई, क्यों हुई, कैसे हुई, यानी कि इंट्रोडक्शन, सामान्य परिचय। छात्रों, सबसे पहले NUEPA भारत सरकार के मानव संसाधन विकास मंत्रालय द्वारा स्थापित की गई। ये NUEPA जो है एमएचआरडी द्वारा स्थापित है, जो भारत में ही नहीं बल्कि साउथ एशिया में भी शिक्षा के नियोजन एवं प्रबंधन के क्षेत्र में अनुसंधानरत है। भारत में ये शैक्षिक नियोजकों एवं प्रशासकों के लिए एआरसी के रूप में यूनेस्को के साथ 10 वर्षीय संविदा के अंतर्गत, यानी सबसे पहले एआरसी के नाम से, यानी एशियन क्षेत्रीय केंद्र, एशियन रीजनल सेंटर के रूप में यूनेस्को के साथ 10 वर्षीय संविदा के अंतर्गत सन 1960 से बासठ में नई दिल्ली में स्थापित हुआ। ये, ये है सन 1960 से बासठ में स्थापित हुआ। लेकिन सन 1965 में इस संगठन का नाम बदलकर शैक्षिक नियोजन एवं प्रशासन का एशियन संस्थान नई दिल्ली रख दिया गया। Asian institute of educational planning and administration New Delhi रख दिया गया। संविदा की जब समाप्ति हुई तब शिक्षा आयोग की संस्तुति के अनुरूप भारत सरकार ने इस संस्था का अधिग्रहण कर लिया, इस पर कब्जा कर लिया, अपने अंडर में ले लिया, अधिग्रहण कर लिया। तभी शैक्षिक नियोजकों एवं प्रशासकों के लिए राष्ट्रीय स्टाफ कॉलेज यानी कि national staff college for educational planning and administration इसका नाम रख दिया।
फिर सन उन्नीस सौ उनासी में 1979 में इसका नाम फिर बदलकर नीपा रख दिया, राष्ट्रीय शैक्षिक नियोजन एवं प्रशासन संस्थान, National Institute of Educational Planning and Administration. ठीक है छात्रों, यानी कि सन मीन्स उन्नीस सौ उनासी नाइनटीन सेवेंटी नाइन में इसका फिर से नाम परिवर्तित हुआ और इसका नाम रख दिया NIEPA, N I E P A. ये मैंने इसको अंडरलाइन भी किया है, हाईलाइट कर रखा है। ये NIEPA, National Institute of Planning and Administration. अगस्त दो सन 2006 में भारत सरकार ने नीपा को शक्तिशाली बनाते हुए इसका नाम बदलकर फिर एक बार और नाम चेंज हुआ है इसका, यानी सन 2006 में, सिक्स में, अगस्त में इसका नाम बदलकर क्या रख दिया, नेशनल, जिस नाम से आज तक विख्यात है, National University of Educational Planning and Administration. ठीक है छात्रों, NUEPA N U E P A रखा और इसे डीम्ड विश्वविद्यालय की श्रेणी में भी रख दिया। नूपा एक स्वायत्त संगठन है। स्वायत्त संगठन के रूप में अनुसंधान, प्रशिक्षण, परामर्श एवं प्रसार के माध्यम से शैक्षिक नीति में योजना, प्रबंधन और क्षमता निर्माण पर जोर देता है। विश्व बैंक, यूनेस्को आदि जैसे अंतर्राष्ट्रीय संगठन भी कई मुद्दों पर न्यूपा से सहायता लेते हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसकी शैक्षिक संरचना की, एजुकेशनल एडमिनिस्ट्रेशन, इसका प्रशासन कैसा है, इसका स्ट्रक्चर कैसा है। तो न्यूपा की जो संरचना है वो नौ शैक्षणिक एवं एक प्रशासनिक इकाई पर आधारित है। यानी इसको दो भागों में डिवाइड कर दिया है, Educational bodies and and administration body, प्रशासनिक इकाई और शैक्षणिक इकाई, या आप निकाय कह सकते हैं। तो ए, ए, इसकी हम बात करते हैं प्रशासनिक इकाई। तो इसके जो अध्यक्ष हैं वो एम एच आर डी, भारत सरकार, मानव संसाधन विकास मंत्री भारत सरकार, न्यूपा परिषद के अध्यक्ष हैं।
कार्यकारिणी समिति के प्रमुख रूप में, प्रमुख के रूप में संस्थान के निदेशक नीति निर्माण एवं कार्यान्वयन के लिए जिम्मेदार हैं। संस्थान को वित्तीय सलाह वित्त समिति की जिम्मेदारी है। देश के विभिन्न संस्थानों के प्रतिष्ठित शिक्षाविद, वरिष्ठ शैक्षिक प्रशासक एवं NUEPA के संकाय के सदस्य, जिसमें योजना एवं कार्यक्रमों कार्यक्रम समिति शामिल है। शैक्षिक कार्यक्रमों एवं प्रशिक्षण और अनुसंधान पर निविदा सलाह। देश के विभिन्न संस्थानों के प्रतिष्ठित शिक्षावाद जो एक्सपर्ट रहते हैं, प्रोफेसर्स, वरिष्ठ शैक्षिक प्रशासक, ये सभी इसमें सदस्य के रूप में इन्वॉल्व रहते हैं। दूसरा है इसका शैक्षिक निकाय, एजुकेशनल बॉडीज़ या इकाई कह सकते हैं। इसने जो नौ नौ शैक्षिक निकाय जो का विभाजित विभाजन किया है के रूप में ये कार्य करते हैं, वो है पहला है शैक्षिक योजना विभाग, डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशनल प्लानिंग। दूसरा है, ये हम बात कर रहे हैं शैक्षिक निकाय, इसके अंतर्गत जो शैक्षिक योजना शैक्षिक योजना जो विभाग है, इसमें प्लानिंग से संबंधित जो कार्य होते हैं वो इसके अंतर्गत किए जाते हैं। नेक्स्ट है शैक्षिक प्रशासन विभाग, इसमें पूरा एडमिनिस्ट्रेशन रहता है, प्रशासनिक विभाग है ये, जो प्रशासन संबंधित जो कार्य होते हैं वो सब इनके अंतर्गत किए जाते हैं। नेक्स्ट है शैक्षिक नीति विभाग, हाँ इसके अंतर्गत विभिन्न विभिन्न प्रकार की पॉलिसी जो बनती हैं वो इसके अंतर्गत आती है। नेक्स्ट है शैक्षिक वित्त विभाग, यानी पहला हो गया ये department of educational policy, department of educational finance, finance से संबंधित जो भी सब कार्य होते हैं वो इसके अंतर्गत किए जाते हैं। और नेक्स्ट है स्कूल एवं गैर औपचारिक शिक्षा विभाग, department of school and non formal education, यानी नॉन फॉर्मल एजुकेशन से रिलेटेड, स्कूल से, विद्यालय से रिलेटेड कोई भी समस्या होती है, कोई भी कार्य होता है, वो इस विभाग की जिम्मेदारी होती है। नेक्स्ट है अंतर्राष्ट्रीय सहयोग विभाग, डिपार्टमेंट ऑफ इंटरनेशनल सपोर्ट। ये जो NUEPA है वो इंटरनेशनल लेवल पर कार्यरत है, ठीक है छात्रों, यानी इससे जो विदेशों में मैक्सिमम साउथ एशिया में जो सहयोग लिया जाता है उसमें सहयोग देना, सहयोग लेना, उनसे संबंध स्थापित करना इस डिपार्टमेंट का कार्य है, इस विभाग का कार्य है। नेक्स्ट है उपराष्ट्रीय प्रणालियों का विभाग, department of sub national system. जो राष्ट्रीय स्तर पर जो कार्य होते हैं राष्ट्रीय स्तर पर, वो इस डिपार्टमेंट के अंतर किए अंतर्गत किए जाते हैं। नेक्स्ट है लास्ट संचालन संचालन अनुसंधान और प्रणाली प्रबंधन विभाग। ठीक है छात्रों, मैनेजमेंट से रिलेटेड, रिसर्च से रिलेटेड जो भी कार्य होते हैं, समस्याएं होती हैं, वो इसके अंतर्गत की जाती हैं। नेक्स्ट हम बात करते हैं इसके कार्य क्या क्या हैं, इसके उद्देश्य क्या हैं, इसके कार्य क्या हैं। पहला कार्य है शिक्षा नियोजकों एवं प्रशासकों को प्रशिक्षण देना। जो एजुकेशनल प्लानर होते हैं, एडमिनिस्ट्रेशन जिनके हाथ में होता है, उनको प्रशिक्षित देना, प्रशिक्षित करना, उनका उनकी प्रतिष्ठा को बढ़ावा देना। नेक्स्ट है शिक्षा योजना एवं प्रशासन के क्षेत्र में मौलिक अनुसंधान करना, यानी एजुकेशनल प्लानिंग एवं एंड एडमिनिस्ट्रेशन के क्षेत्र में क्षेत्र संबंधित रिसर्च समय समय पर रिसर्च करते रहना और उनके अनुसार उसमें परिवर्तन करना। नेक्स्ट है राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर परामर्श सेवाएँ देना, यानी नेशनल लेवल पर एंड इंटरनेशनल लेवल पर समय समय पर गाइड करना, गाइडेंस देना, काउंसलिंग करना। नेक्स्ट है अपने प्रकाशनों के माध्यम से नवीनतम नवीनतम ज्ञान एवं सूचनाओं का प्रसार करना, यानी ये इनकी जैसे मैगज़ीन है, मैगज़ीन पेपर आर्टिकल के माध्यम से नया नया जो न्यू नया ज्ञान होता है उस उसको देना, सूचनाओं का प्रसार करना। नेक्स्ट है शैक्षिक योजना एवं प्रशासन में सेमिनार, यानी सेमिनार्स का, कॉन्फ्रेंस का, सम्मेलन विभिन्न प्रकार के इनका आयोजन करना इसका कार्य है। नेक्स्ट है शैक्षिक नियोजन एवं प्रशासन से संबंधित प्रकाशन करना, यानी एजुकेशनल प्लानिंग एंड एडमिनिस्ट्रेशन से संबंधित पब्लिकेशन करना, उसका प्रकाशन करना। नेक्स्ट विभिन्न राज्यों एवं केंद्र शासित राज्यों के लिए परामर्श सेवाएँ प्रदान करना। समय समय पर भारत के विभिन्न राज्यों एवं केंद्र शासित राज्यों के लिए गाइडेंस एवं काउंसलिंग देना करना।
परामर्श जैसी सेवाओं को प्रदान करना। नेक्स्ट, शैक्षिक नियोजन, नीति एवं प्रबंधन में अनुसंधान करना। जो प्लानिंग होती है, एजुकेशनल प्लानिंग, पॉलिसी बनती है, पॉलिसी मैनेजमेंट से में रिसर्च करना इसका मुख्य कार्य है। विभिन्न राष्ट्रीय संगठनों संगठनों जैसे राष्ट्रीय संगठन आपने पढ़े हैं, K V S, N V S, N C T, N C E R T, U G C, A U G C, K A I C T, N C T, K V S, ये सब एवं प्रौढ़ शिक्षा निदेशालय इत्यादि से सहयोग एवं संबंध रखना, इनका सहयोग करना, इनसे सहयोग लेना एवं इनसे संबंध रखना इसका मुख्य कार्य है। नेक्स्ट है शैक्षिक प्रशासकों एवं योजनाकारों एवं शिक्षाविदों के अभ्यास के मध्य विचारों एवं अनुभवों के आदान प्रदान के लिए एक मंच प्रदान करना इसका मुख्य कार्य है। ठीक है छात्रों, ये टॉपिक इम्पोर्टेंट टॉपिक है आपका। ये जो यूनिट चल रही है आपकी, इतनी इसमें बॉडी जितनी है, चाहे वो सेंट्रल लेवल की हो चाहे स्टेट लेवल की हो, इनमें से आपका दो कम से कम दो या तीन क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आने की संभावना रहती है एग्जाम में। ठीक है छात्रों, thank you.